हेलो फ्रेंड्स आज हम बिहार बोर्ट के लिए क्लास एट के लिए आपके डिमांड पे मैध का पेपर लेके आ चुके हैं जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं जैसा कि आपका फाइनल एक्जाम मार्च में होने वाला है उसी का यह आपका सेंपल पेपर है एक दम इसी परक पता चल जाएगा और किस तरह एक्जाम में लिखें ये भी आपको पता चल जाएगा और कैसे कैसे क्वेशन रह गया इससे क्वेशन टकटा हैंगे भी तो यह पूड़ा विडियो आप देख लिजिएंगे आप की डिमांड पे यह वीडियो बनाया गया तो पूड़ा कर नम्बर वन से स्टार्ट करते, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजएगा, वीडियो पसंदे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिजएगा, और सब इस सब्जेक्ट के लिए कमेट में जरूर रते हैगा अपना जीला के नाम, ठीक, तो चलिए, कुशन नम्र वन से यहाँ आपको benefit होगा आपको यदि एक साल नहीं परहें तो यदि आप एक साल नहीं परहें हैं तो इस चैनल से मातर आपके पास 10 दिन है 10 से 15 दिन है तो इतना पढ़ लिजिए आपको पूरा पूरा एक्जाम में लड़ जाएगा ठीक तो चलिए question number 1 से start करते हो question number 1 है कि निम्ने लि कहां तक बहुत आगे तक यह जैसे में एक 0 से 0 1 2 3 4 5 6 ऐसे कितना तक आगे जा सकता है बहुत दूर तक एक करोर तक एक करोर तक तो कोई बोल देगा एक करोर तो दो करोर कोई बोल देगा तीन करोर कितना तक कहीं इसका अंत नहीं है तो इसी को कहा जाता है infinite आप परिभास इसका एंसर क्या हो जाएगा एक सब्सक्राइब कर देदेंगे अपको बना देजेगा आपको होलनमर समझ में आ पुर्ण संखिया तो अचली कोस्टन नमर ऐसे ही पूरा वीडियो ऐसे ही बताएंगे पूरा एक्स्प्लेइन करके बताएंगे ठीक तो चलिए question number 2 की और बढ़ते हैं चलिए question number 2 यहां पर 2 देख लेते हैं question number 2 है कि समीकरन एक question इसे ऐसा आपको रहने वाला दम ही है एक दम एक question आपको ऐसा रहेगा ही रहेगा तो पूरा वीडियो आप जरूर देखेगा और पूरा समझ समझ के पढ़ लीजिए ठीक चलिए question number 2 देख लेते दो number question है कि x plus 3 बराबर 5 x plus 3 बराबर 5 का हल क्या होगा तो यहां पर देख लीजिए इसमें x यह दोनों में नहीं है तो यह दोनों 7 में जाएगा तो x बराबर क्या हो जाएगा 5 और यह plus 3 है तो इस तरब जाएगा तो minus 3 हो जाएगा ठीक तो x बराबर क्या मिल जाएगा 5 minus 3 कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा तियानिक एक कमान कितना आया 2 आया किस option में है तो option number 3 में देखिए यहां पर एक खा में देखिए तो 2 है कि किसी भी बहु भूज के बाहे कोनों की माप का योग होगा बहु भूज के कोन के बाहे कोन जैसे में कोई भी कोन है उसका बाहरी कोन का माप कितना होगा ठीक इसका कितना होगा तो 180 होगा 180 इसका answer क्या हो जाएगा answer 3 का को हो जाएगा गर्षीज चाराके दिख लिए चाहरण मीं से 25 बाना गई क्या होगा यह कह जाए गई, च्वली कोर्शन नंबर democratic दो देख़ा है कि मिलान करें कचे हो 3 कोन श्מעियों कितना होटा है तो 180 होता है तापको क्या करना है सिधे मिलान कर देना है ठीक ऐसे ठीक चतर भूच का 352 का गह भ्युव मिलान कर दीजे थो गहनी सब कोई रेज कर देते हैं तो है थीक है जली वर पंच भूच पंच भूच का यह इसका कितना होता है तो पंच भूच का 1040 ठीक तो पान्सकु चारीश में साटीट का सास्थो इस तो आपको कर देजए गाता आपको फुल माक्श मिल जाएगा ठीक तो एसे आपको कॉस्टन रहने वाला है एकदम कोई भी कॉस्टन आपको टकड़ा जाएगा तो आपको उसको बना देना है ठीक चलिए question number 3 की और बखते 3 number question देख लेटे 3 number यहां पर question मेरे पास है चलिए यहां पर cut जा रहा है देख लेते हैं इसे में question number यहां पर 3 देख लेते 3 number question मेरे पास क्या है कि कोष्ठक में सही बीकल्प चुनकर खाली जगह को भरिये ठीक तो चली भरते हैं यहां पर क्या दिया हुआ है माइनस सेवन माइनस थीरी ठीक माइनस करना है माइनस सेवन में से माइनस थीरी को माइनस कर दिना है यहां पर देखते हैं माइनस सेवन क्या तो माइनस सेवन हो जागा और यह minus minus क्या हो जाएगा पलस हो जाएगा 3 हो जाएगा ठीक तो बड़ा में से छोटा घटेएगा तो कितना हैगा 4 और बड़ा कॉन है साथ साथ क्या है minus तो minus 4 इस कैंसर हो जाएगा minus 4 यहाँ पे देख लिए यहाँ पे minus 4 है तिसी में tick मार दीजे कितना हो जागा 4x और माइनस one तो 4x-1 यहाँ पर ओप्सन यही ही विला है तो यहाँ टीक मार दीजिए यहाँ फ्रीक जूट गया यहाँ लिख दीजिए चलिए यहाँ पर तीन नमर कोशन देख लेटें तीन में कोशन है एक चित्र दिया हुआ है यह सिधा है ऐसे अंदर है पिर बाहर ऐसे हैTERी तो यह पूछ रहा है कि कौन है अतल है या उत्तल है तो यह तो हो हो जाता उत्तल हो जाता जैसे में ऐसे है तो देखिए भी उठा हुआ है तो यह देखिए यहां दिये धसा हुआ है तो यह क्या हो जाएगा और इसका दोसरा वाला हो जाएगा तो यहां फिलिक दिएगा और ठीक तीन का क्या हो जाएगा और ठीक चले चार में बहुते हैं च चले कोशन नमर्च देख लेते हैं पर कोशन नमर्चार है मारबास कि बॉक्स में समफर यह ठीक एक बटा सिक्स कितना होता है छे से भाग किजेगा एक में तो कितना आएगा तो नहीं लेगा तो पोइंट दीजेगा ठीक तो यहां जीरो आएगा एक मरते में छे चार परके छोड़ दीजेगा तो कितना आएगा पॉइंट वन सिक्स यहां पर लिख दीजेगा पॉइंट वन सिक्स ठीक ऐसे लिख दीजेगा आपको फुल माक्स मिल जाएगा यह इसा कोशन आपको रहने वाला है दम ठीक तो इसा पुड़ा पढ़ दीजेगा वीडियो आप 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 ऐसा ही होता है ठीक तो पहला हो गया 5 तो दूसरा कितना हो गया 7 पहला हो गया 9 तो दूसरा हो जाएगा 11 जिसे में लगतार होगा यानि 2-2 बढ़ रहा है ठीक एक होगा तो 3 हो जाएगा 2 बढ़ गया 3 है तो 5 होगा एक 2-2 बढ़ रहा है यानि कि यहां पर X plus 2 होगा तो 2 इसमें भी बर जाएगा तो यहने कि X plus 2 2 4 हो जाएगा तो X plus 4 तो यहां भी प्रिक जिएगा X plus 4 समझ में आया होगा ठीक, स्थे लिए, question number 3 क्यों बरते है 3 number question भी बरते है कि बहु भूज इतना में वर्ग कितना होगा वर्ग कितना होगा इसमें बहू भूज में वर्ग कितना है ठीक तो यहां पर कोस्णे एक पासे को फेकने पर 6 आने की प्राइकता है, यहाँ पर देख लिजिए, चैनल का प्लेडिस एक बार जरूर चेक कर लिजेगा, ठीक, वो सब वीडियो आप देखके जाएगा, ठीक, चलिए यहाँ पर एक डाइस हम बना लिए, रहे डाइस है, हम क्या बोले थे, उस वीडियो में हम बोले थे तो चैनल का प्लेडिस जाके जरूर देख लिजेगा, सभी सब्जेक का वीडियो डाला हुआ है, ठीक, तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर क्या देखते हैं, कि संभो पर नाम कितना है, कितना आने की प्राइकता है, 6, 6 तो एक ही नहीं है, एक पासा में कितना आ यथा, ठीक, कोई एक जीतना दो संभो ज़दा, तो ऊपर दो हो ज़दा, खूल कितना है 6 तो 6, 2 वटाचे, तीन डता दो तर 3 वटाचे, 4 वटाचे, जितना बोलेगा उतना है, ठीक, चलिए कुशन नमर 5 की पर लटेए, पाचा में क्या है, यहाँ पर तो सब्जेंटिव पांच नमर कोशन बोला एक कोशन ऐसा आपको रहने वाला है थम ठीक बोला किया 156.25 का वर्गमुल आपको ग्यात करना है तो कैसे वर्गमुल ग्यात किजेगा 156 लिख लिजिए 156 सब को पहले अटा लेते हैं चलिए 156.25 चलिए बड़ा और छोटा दे ठीक चलिए इसको प एक ही जोड़ा लगा चलिए एक कितना से लगेगा तो एक बार में एक एक कम एक एक कितना हो गया दो गया इसको जोड़ना है ठीक एक बार में लगा तो एक गया पांच और छे जोड़ा उतरा ठीक अब कितना बार में लगेगा दो दूनी चार दो दूनी यहां जुटता ह ऊतार दीजिए अर येओं दोना के लिए फिरनाक लाइब के लिए कितना चार जो आलीस अगया चैनल भ्यावलर भाइब हएक वैसे सच और एक और हएक तो एक आप दो प데 चलिए इसको चोवीश को साइडमन मुलना किरल टौर कितना मैं लागा तो statistि यहां 5 बाद में लगए गाए तो 1225 आ जाएगा 5 मर्द में मल्टिप्लाई किजिएगा तो 1225 आ जाएगा तो 5 उपर लिखिया और 5 नीचे लिखिया इसको जोड़ दीजिएगा तो आपको इसने बना देज़ेगा और यहां पर लिख देगा इतना एंसर तो यहां पर फूल माक्स मिल जाएगा ठीक चलिए तो कोश्चन नमर साथ की बढ़ते कोश्चन नमर साथ आपका क्या है कि एक एक जो है चतुरभूज है यहां पर देख लेते हैं चलिए जिसमें दिया हुआ है यहां पर कोन की चर्चा नहीं किया है इसक नाम किया बोला है कि और इस्का नाम क्या बोला है और इसका नाम D बोला है ठीक तो क्या बोला है AD A और D के लंबाई होना चाहिए 2.3 देख सकते हैं यहां पर A और D के लंबाई कितना होते चाहिए 2.3 यहां पर ले सकते हैं लेकिन स्केल से मिलाएगा ठीक कौन नहीं दिया और यहां पर ले लिजेगा C, D से कितना बोला है, A, D होतो हो गया, B, C कितना बोला है, यहां पर देख सकते हैं, B, C, 6 बोला है, तो यहां पर 6 ले लिजेगा, 6 ले लिजेगा, A, C, A, C, B, ठीक, और यहां पर A, B बोल दिया है, कितना, 4, ठीक, तो यहां पर इसको मिला देगा, तो यह चार आ जाएगा, यहां पर कोन की चर्चा नहीं किया था तो यहां कोन नहीं बना कोन की चर्चा करता तो कोन भी बनाते तो अगले वीडियो में हम कोन का भी कोशन लेके आएंगे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देज़ेगा सभी वीडियो आप देख के जाएगा ठीक, फाइनल आपका एग्जाम है ठीक, ठीक, जुछे आठ नमर कोस्षन के बढ़तां आठ नमर कोस्षन नमर पर सहे, कि एक आयत की लंबाई 4 संटीमिटर, तथा चोड़ाई 3 संटीमिटर है, तो उसके दोनों विकरनों की लंबाई ग्यात किजिए, दोनों विकरनों की लं STIQ 1 purposes 4 cm और 4 विकर्ण इक दोनो कितने लंगाई बराबड़ होता है यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ आप नबेडी ही यह आपका पाइथा गोरस बर्मेस क्या डिक आपने अरो कि दोनों का स्क्वाइर विकर्ण निकालने का विकर्ण यहां पर लिखेगा विकर्ण की लंबाई बराबर विकर्ण की लंबाई बराबर फर्मुला क्या हो है रूट अंडर दोनों का स्क्वाइर करके चार का स्क्वाइर किजिए और तीन का स्क्वाइर किजिए और दोनों क प्लस कर देजिए ठीक तो आपको अभी कर निकल जाएगा इसको सॉल्व कर देजएगा तो रूट एंडर चार्चों के क्या QS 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 Z QS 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 चेlor एक एक स्क्वे एक स्क्वे पलास दो के चार हो गिया और माइनस two ab two two दुछ दुछ एक स्क्वेश और कौश्ट बंद और ब्रैबर में 32 ठीक्व सीग इतना दे दिया थी तो यहां पर देफ मिल ब्रैबर दे दिजेगा ब्रीच एक स्क्वेयर माइनस यहां पर है तो पूरा अंदर वाला कोश्ट वाला को पूरा के साइंज कर देगा यानि कि एक स्क्वेयर जो पलस में हो माइनस में में एक स्कार कर देगा जो माइनेस में चार है माइनेस में चार कर देगा माइनेस में फोरेक्स है तो पलस में फोरेक्स कर देगा और बरावर बतीस ठीक X2 X2 कٹ गया बराबर क्या हो गया माइनस 4 पलस 4X और बराबर 32 चरिए माइनस 4X को उस तरफ भिजिये इस तरफ तो फोर एकस बच जाएगा बराबर में 32 उस तरफ है पहले से और माइनस 4 उपठी गया तो पलस चार हो गया ठीक यानी कि 4x बराबरा कितना बचा 32 सचार 26 बचा तो x बराबरा क्या हो जाएगा 36 और उपर में जाएगा कौन नीचे में 4, 9 मरते में कर जाएगा, 9, 4 को 6 यानि ये x बराबरा 9 हो गया, यानि की x बराबरा 9, यही आपका answer हो गया, ठीक, तो इतना बना देजेगा, तो आपको 5 और 5 ये आपके लिए बहुत important ये question है, बहुत important ये question है, नहीं समझ में आया हुए, एक बार फिर वीडियो back क cube हो तो घं की भुजा क्या होगी, घं की भुजा क्या होगी, तो 125 को सबसे पहले तोर लिजेए, 125 को तोरिएगा, पाग से, पाग से कितना बार में? पाग दोनी दस, दो बार में, तो से बच decisions बचे गा तो 20, बच पचे पचे, फिर 5 से तो एक मर्दे में 5, ठीक, चलिए, तो क्या किये 125 को ब्रावर में कितना बड़ में किकी है घर निकलना था तो थीरी घर निकलना है तो थीरी ठीक वर्मून निकलना रहता है तो थीक पांच गुना पांच गुना पांच आया ठीक तो तीन है जोड़ा तो एक निकल जागा एक निकल जागा तो यानि पांच यही चौंसर दे देता आप नहीं बना देते हैं 27 दे देता तो नहीं बनाते हैं 27 को तोड़ लेते हैं 3 मारते में 9 और 3 मारते में 9 3 आ गिया तो एक इंसर हो जाएगा समझ गया हैं? वैसे ही आपको कोई question देतेगा तो आप बना देजेगा और तो यहाँ पर 10 के 10 question कर लिए हैं और ऐसा ही pattern पर आपको question फाइनल exam में पूछेगा तो चैनल को subscribe जरूर कर देजेगा और सभी subject का video आएगा सभी subject का चैनल का playlist जरूर एक बार check कर लिजेगा ठीक चैनल को subscribe जरूर कर देजे 100% और अपने दोस्तों के पास जरूर share कीजिए ठीक ताकि ओभी पढ़ ले ओभी आपको पास आपको बताया कि हाँ इस चैनल से उनको भी फायदा हुआ था तो चैनल के सब्सक्राब जरूर कर देजेगा धन्यवाद